हेलो फ्रेंड्स, Meena'skitcheon में आपका स्वागत है और आज हम बनाने वाले हैं यूनिक dosachatni. इडली और डोसा के लिए चटनी, आज तक आपने ऐसी चटनी नहीं खाई होंगी। मेरा वीडियो ध्यान से देखिए, बनाने में एकदम सिंपल है पर टेस्ट में बहुत ही बढ़िया है फ्रेंड्स। एक बार तो आपको इसको ट्राई करना ही पड़ेगा। इसके लिए मैंने डेढ़ टेबलस्पून घी लिया है। घी थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद मैं अंदर दो टेबलस्पून चने की दाल डाल रही हूँ और ये सारा कुछ हमें मीडियम से लो फ्लेम के बीच में करना है और इसको हमें बार-बार चलाते रहना है। तो चने की दाल थोड़ी सी पक जाए, मतलब थोड़ी सी कलर इसका चेंज हो जाए, अच्छी सी खुशबू आ जाए, तब तक हमें इसको पकाना है। ये चने की दाल थोड़ी सी पक जाए उसके बाद उसके अंदर हमें दो ही टेबलस्पून भर के उड़द की दाल डालनी है। तो ये मैंने दो टेबलस्पून यहाँ पे उड़द की दाल डाल दी है, जो अरहर दाल बोलते हैं आप वो ही। अभी दोनों को अच्छी तरह से फिर से हमको पकाना है। आपको चने की दाल पहले डालनी होगी क्योंकि उसको पकने में थोड़ा टाइम लगता है। तो थोड़ा सा पक जाए उसके बाद उड़द की दाल डालिए और फिर उसके बाद दोनों को अच्छी तरह से पका लीजिए। दोनों का अच्छे से खुशबू आ जाए, दोनों देखिए ब्राउन कलर की हो गई है। तो उसके बाद हमें इसके अंदर मिर्ची डालनी है। मिर्ची फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे दो मिर्ची डाली है। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप मिर्ची बढ़ा सकते हैं और थोड़ा कम भी कर सकते हैं। थोड़े से मैंने यहाँ पे कड़ी पत्ते डाले हैं। और फ्रेंड्स अगर आप अदरक आखा डालना चाहते हैं तो ये स्टेज के ऊपर डालिए। तो उसके छोटे-छोटे पीस करके आप छोटे नहीं बड़े पीस भी डाल सकते हैं। तो पीस करके आपको अदरक इसमें डाल देना है। अभी मैंने यहाँ पे एक कप फ्रेश नारियल लिया हुआ है, तो उसके मैंने छोटे-छोटे पीसेस करके इसके अंदर डाल दिए हैं। फ्रेंड्स नारियल मैं हमेशा से फ्रीज़र में स्टोर करके लेती हूँ। जब भी नारियल या तो उसका सस्ता होता है तभी मैं एक साथ थोड़ा ले लेती हूँ, या तो मेरे घर में नारियल आता है कभी तो उसको भी मैं ऐसे कट करके बड़े-बड़े पीसेस में रख के ही मैं फ्रीज़र में एक डब्बे में भर लेती हूँ। तो मुझे जब भी चटनी बनानी होती है तब मैं इसका यूज़ कर सकती हूँ। अभी मैंने यहाँ पे अदरक का पेस्ट डाला है आधी टीस्पून जितना। <clears throat> तो अगर आपको आखा अदरक डालना हो तो मैंने बताया ऐसा पहले डाल दीजिए, और नहीं तो पेस्ट डालनी हो तो आप बाद में डाल सकते हैं। अभी गैस को बंद कर देते हैं और मिश्रण को एकदम कम्प्लीटली ठंडा होने देते हैं। तो यहाँ पे मेरा मिश्रण ठंडा हो गया है, उसको मैं मिक्सर जार में ले लेती हूँ।
अगर आपका मिश्रण ज़्यादा है तो आप आधा जार भर के ले सकते हैं। अभी इसके अंदर मैं दो टीस्पून शक्कर डालती हूँ। अगर आपको चटनी थोड़ी मीठी चाहिए तो आप एक टीस्पून और शक्कर डाल सकती है। और यहाँ पे मैं एक टीस्पून से थोड़ा कम नमक डालती हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो। अभी सारी चीज़ों को और थोड़ा सा धनिया भी मैं यहाँ पे डाल देती हूँ। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्सी में ग्राइंड कर, ग्राइंड करने में थोड़ा टाइम जाएगा इसमें, क्योंकि ये दाल है तो थोड़ी सी ग्राइंड होने में थोड़ा टाइम लगता है। पर अच्छी तरह से आप इसका पेस्ट बना लीजिए। अब इसके अंदर मैंने आधा कप यहाँ पे दही डाला है और इसको भी मैंने आधी मिनट के लिए ग्राइंड कर लिया है। तो ये मेरी चटनी बनके तैयार हो गई। आप इस चटनी को ऐसे भी खा सकते हैं और इसके बाद इसको फिर से आप तड़का लगा के भी खा सकते हो, पर मैं बोलती हूँ कि आपको तड़का लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये चटनी आप एक ही बार ट्राई करके देखें फ्रेंड्स, मैं कसम से कहती हूँ बहुत ही टेस्टी है और आज तक किसी ने ये चटनी की रेसिपी नहीं दी है। ये मेरी यूनिक रेसिपी है, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। ओ फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो उसको लाइक प्लीज़ कर दीजिए और अगर आप मेरी चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you so much for watching my video.